Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज हम बनाने वाले बिना प्याज लहसुन के पनीर मखाने की सब्जी और इसे बनाना बहुत ही आसान है। और जब भी आपके घर में फेस्टिवल वगैरह हो तो कहते हैं ना बिना प्याज लहसुन के खाना बनाते हैं, तो उस टाइम पे इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और तरीका भी बहुत आसान है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें एक पैन ले लेना है और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। एक से दो चम्मच के करीब तेल ले लिया है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। यहाँ पर मैं ले रही हूँ तेज पत्ता, काली मिर्ची, लौंग और थोड़ा सा जीरा। तो यहाँ पर मैंने एक दो छोटे छोटे तेज पत्ते लिए हैं, दस से बारह काली मिर्ची, चार से पाँच लौंग ले लिया है और दो हरी वाली इलायची ले ली है और थोड़ा सा जीरा डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब और इसे थोड़ा सा हम चटकने देंगे। जब ये थोड़े से चटक जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे मखाने। तो हम मखाने की सब्ज़ी बना रहे हैं तो मखाने सबसे पहले हम डाल के इसे थोड़ा सा भून लेंगे क्योंकि हमें इसे पीसना है, तो थोड़ा सा इसे रोस्ट कर लेंगे तो पीसना आसान हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर एक कप के करीब मखाने ले लिया है और इसे डाल के इस तरीके से हमें थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर। और मखाने की सब्ज़ी इस तरीके से बनाएंगे ना तो ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। और यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिया है और इसे डाल के हमें थोड़ी देर कुक कर लेना है। यहाँ पे पानी और कुछ एक्स्ट्रा नहीं ऐड करना है, बस हमें टमाटर को सॉफ्ट होने तक कुक कर लेना है। तो आप चाहें तो इसे खुले में भी पका सकते हैं, लेकिन मैं एक से दो मिनट के लिए ढक दे रही हूँ। एक से दो मिनट बाद ही जो टमाटर है और मखाने हैं देखिए सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम पीस लेंगे, एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपको लहसुन प्याज वाला बनाना है तो यहाँ पर आप थोड़े से लहसुन प्याज भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा उसे भी कुक कर ले, उसके बाद पेस्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे मिक्सी जार में डाल लेती हूँ, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो पीस लेंगे। और जब तक हमारा पेस्ट बन के तैयार होता है तब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर कर ले। और यहाँ पर उसी पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। अब इसमें हम पनीर को थोड़ा सा कुक कर लेंगे, थोड़ा सा शैलो फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम पनीर को बड़े बड़े क्यूब्स में कट कर लिया है और इसे इस तरीके से डालने के बाद थोड़ा सा हम गोल्डन ब्राउन होने तक, हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हमें पका लेना है, ताकि जो पनीर में एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है वो सूख जाए और इसे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो कच्चा पनीर भी ऐड कर सकते हैं सब्जी में, या थोड़ा इस तरीके से फ्राई करके भी। तो इसे हम साइड में रखते हैं। अब हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच के करीब तेल। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे जीरा।
और यहाँ पर देखिए कोई भी खड़ा मसाला नहीं ऐड करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने सब कुछ डाल के ऑलरेडी ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पर कुछ भी हम नहीं डाले, सिर्फ जीरा डाले आधी छोटी चम्मच के करीब। जब जीरा थोड़ा सा चटक जाए इसके बाद इसमें हम सूखे मसाले डाल देंगे, जो बेसिक मसाले होते हैं। एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे और फ्लेम को लो रखेंगे, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। आप चाहे तो मसाले को पानी में घोल के भी ऐड कर सकते हैं, अगर सूखे ऐड करें तो फ्लेम को लो रखें। और जो हमने टमाटर और मखाने पीस के तैयार किए थे वो हम डाल देंगे और इसे डाल के अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो इसे आप ढक के पकाएं यहाँ पर, क्योंकि जब मसाले पकेंगे ना तो इसमें से छींटे आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो थोड़ा सा आप इसे ढक के ही पकाएं, नहीं तो हाथ इसके छींटे जो हाथ में लगेंगे तो उससे जलने का भी डर है। तो चलिए इसे ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद मसाले हमारे कुक हो गए। देखिए इसमें से साइड में से तेल भी निकलने लगा है और मसाले भी अच्छी तरीके से भून के तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पर इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और थोड़ी सी कसूरी मेथी। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसे लाइक ज़रूर करें। और यहाँ पर देखिए कसूरी मेथी मैंने आधी छोटी चम्मच डाल दी है और नमक स्वाद अनुसार ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच चम्मच जो दूध के ऊपर की मलाई होती है ना, मैंने वो लिया है। आप चाहें तो क्रीम भी ले सकते हैं। और इसे डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और इसे हम ढक के पकाएंगे जब तक इसमें से तेल ना अलग होने लगे तब तक हमें पकाना है। यहाँ पर आपको ढक के पकाना नहीं तो मसाले में से छींटे बहुत ज़्यादा आएंगे और आपके हाथ पाँव में लगने के डर है। देखिए मसाले अच्छी तरीके से कुक हो गए, इसमें से तेल भी निकलने लगा है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, पनीर को ऐड कर देंगे। और यहाँ पे जो हमने मखाने यूज़ किए ना, इसकी वजह से ग्रेवी बहुत ज़्यादा थिक बनेगी और एकदम क्रीमी बनेगी। और यहाँ पर मैंने जो मलाई ऐड किया, आप उसकी जगह काजू का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं या फिर बिना मलाई या बिना पेस्ट के भी बना सकते हैं। मलाई और काजू का पेस्ट ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके बिना भी बना सकते हैं। और पनीर डालने के बाद इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। और यहाँ पर आपको ग्रेवी के लिए गर्म पानी यूज़ करना है। आप थोड़ा सा पानी गर्म करके डालें तो ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। और अगर आप दूध है तो आपके पास दूध भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पानी डाले वो भी गर्म करके, ठंडा पानी मत डालिएगा, इससे सब्जी का जो टेस्ट है ना चेंज भी हो जाएगा। और अभी सर्दियों का दिन है तो सब्जी में गर्म पानी ही डालें तो ग्रेवी बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। तो देखिए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम ढक के पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ देंगे ताकि सारे चीज़ें मसाले और जो पनीर है अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और सबका स्वाद एक साथ एक जैसा ही आए। तो चलिए ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। और ये पाँच मिनट हो गए हैं, सब्जी हमारी हो गई है तैयार। पनीर को पकने में बहुत कम टाइम लगता है, वैसे भी हमने पनीर को पहले से ही कुक करके रख लिया था।
आपको लग रहा होगा कि सब्ज़ी में पानी ज़्यादा हो गया, इसकी ग्रेवी पतली हो गई है, तो ऐसा नहीं है। जब ये सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी होगी ना तो ये थिक हो जाएगा और गाढ़ा हो जाएगा। और जो हमने मखाने यूज़ किए ना, उससे सब्ज़ी में बहुत अच्छी क्रीमीनेस आती है और थिकनेस भी आती है। तो आप मखाने जब बनाते हैं सब्ज़ी तो उसमें थोड़ा सा पीस के ज़रूर डालिए। और सब्ज़ी में हरा धनिया ऐड करेंगे और गर्मा गर्म पनीर और मखाने की सब्ज़ी को सर्व करेंगे। आप चाहें तो रोटी, पराठा, नान के साथ इसे इंजॉय कीजिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे, कौन सी सिटी से देख रहे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। मैं आपसे फिर मिलूँगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.